नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
अग्निवीर भर्ती के लिए 1 से 9 जुलाई तक मोराबादी में भर्ती रैली। Jharkhand के युवाओं के पास अग्निवीर बनने का सुनहरा अवसर है। इसको लेकर भारतीय सेना आगामी 1 से 9 जुलाई तक Ranchi के मोराबादी मैदान में भर्ती रैली आयोजित कर रहा है। हालांकि इस भर्ती रैली में केवल पुरुष शामिल हो सकते हैं। इस संबंध में Ranchi के सेना भर्ती कार्यालय ने सूचना जारी की है। जारी सूचना में कहा गया है कि दलालों से सावधान रहें और इनके झांसे में नहीं आए। सेना में भर्ती निष्पक्ष और पारदर्शी है। सेना द्वारा जारी सूचना में कहा गया है कि Jharkhand के सभी 24 जिलों के पुरुष उम्मीदवार इस भर्ती रैली में शामिल हो सकते हैं। सामान्य प्रवेश परीक्षा में पास अभ्यर्थियों के रजिस्टर्ड कार्ड मेल आईडी पर 12 जून को भर्ती कार्यालय की ओर से प्रवेश पत्र दिया गया है। अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र पर दी गई तिथि, समय और बताए गए स्थान पर उपस्थित होना है। सेना भर्ती कार्यालय के नोटिफिकेशन के अनुसार इस भर्ती रैली में Agniveer GD, clerk, store keeper, technical, tradesman 10वीं और ट्रेडमैन 8वीं की बहाली होगी। राज्यपाल के संवाद कार्यक्रम से जनता को रखा गया दूर। धनबाद के टुंडी के कमारडीह पंचायत भवन में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने जनता से संवाद किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत ने काफ़ी तरक्की की है। पिछले 10 साल में भारत दुनिया का 5वां ताकतवर देश बना है। राज्यपाल ने आगे कहा है कि आर्थिक रूप से हम सशक्त हुए हैं। बता दें कि राज्यपाल रविवार को धनबाद जिला मुख्यालय से करीब 25 किलोमीटर दूर टुंडी के कमारडीह में जनता के साथ संवाद कर रहे थे। कमारडीह पंचायत भवन के सभागार में आयोजित जनता संवाद में राज्यपाल ने मोदी सरकार की उपलब्धियों को विस्तार से बताया। वहीं उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार की योजनाओं से लोगों को लाभ हो रहा है। मिड डे मील खाने से कई बच्चे बीमार, थाली में मिली छिपकली। देवघर जिले के देवीपुर प्रखंड क्षेत्र की दरगाह पंचायत के बलमपुर राजकीयकृत मध्य विद्यालय में मध्याह्न भोजन खाने के बाद 10 से 12 बच्चे बीमार हो गए। इसकी वजह खाने में छिपकली का मिलना बताया जा रहा है। घटना शनिवार दोपहर लगभग 11 बजे के पास की है। मिली जानकारी के अनुसार स्कूल में सभी बच्चे खाना खाने के लिए बैठे थे। इस बीच 1 से 2 बच्चों ने तबीयत खराब होने की बात बताई। वहीं कुछ बच्चे जमीन पर लेट गए। घटना की जानकारी शिक्षकों को मिली। इस बीच एक बच्चे की थाली में छिपकली मिलने का पता चला और स्कूल में हंगामा होने लगा। कई बच्चों के परिजन भी स्कूल पहुंच गए। प्रमुख प्रतिनिधि नीलम यादव भी स्कूल पहुंची। श्रावणी मेले में हरियाणा और पटना की एजेंसी करेगी सफाई। विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेले में जम्मू और कश्मीर के अमरनाथ यात्रा में सफाई का काम करने वाली लॉर्ड शिवा एजेंसी और पटना के डायनेमिक एजेंसी को संयुक्त रूप से सफाई कार्य दिया गया है। नगर आयुक्त शैलेंद्र कुमार लाल की अध्यक्षता में हर बिंदुओं पर चर्चा करने के उपरांत टेंडर को फाइनल किया गया। दोनों एजेंसी को कुल 2.22 करोड़ रुपए में काम दिया गया है। वहीं नगर आयुक्त शैलेंद्र कुमार लाल ने बताया है कि टेंडर में दो एजेंसी ने हिस्सा लिया है। दोनों का रेट समान मिलने पर उन्हें काम करने का दायित्व सौंपा गया। पिछले वर्ष 2.40 करोड़ में काम दिया गया था, इस बार इसे 2.22 करोड़ में दिया गया है। इस तरह निगम को 18 लाख रुपए की बचत हुई है। इस बार श्रावणी मेले में 900 और मलमास में 500 कर्मचारी सफाई कार्य में जुटेंगे। वहीं 3 शिफ्टों में मेला क्षेत्र में सफाई का काम होगा। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के लिए नहीं मिल रहे विद्यार्थी। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए Jharkhand में विद्यार्थी नहीं मिल रहे हैं। इसके तहत हर साल कक्षा 8 में पढ़ने वाले 5000 विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है। इस बार 12 जिलों में लक्ष्य से 90% कम आवेदन जमा हुए हैं। इस कारण Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने आवेदन जमा करने की तिथि बढ़ा दी है। इससे पहले शिक्षा सचिव ने सभी जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी को विद्यार्थियों का आवेदन जमा करने को कहा था। इसके बाद भी आवेदन जमा नहीं हो पाए। बता दें, राज्य में कक्षा 8 में नामांकित 5 लाख बच्चों में से लगभग 2 लाख विद्यार्थी छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए आवेदन जमा करने की पात्रता रखते हैं। आवेदन जमा करने के लिए यह अनिवार्य है कि विद्यार्थी कक्षा 7वीं की परीक्षा 55% अंकों के साथ उत्तीर्ण हो। वहीं Ranchi में सबसे अधिक 3059 विद्यार्थियों ने आवेदन किया है, जबकि Ranchi में 15,904 का लक्ष्य रखा गया है। राज्य में सबसे अधिक 27% आवेदन साहेबगंज व पश्चिमी सिंहभूम जिला में जमा हुए हैं। Jharkhand के 81 बीजेपी कार्यकर्ता भोपाल रवाना, 27 को पीएम करेंगे संवाद। भाजपा के जनसंपर्क अभियान के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 27 जून को डिजिटल लिंक के माध्यम से देश भर के कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करेंगे। इस डिजिटल रैली में शामिल होने के लिए Jharkhand के 81 कार्यकर्ता भोपाल रवाना हुए। इधर प्रदेश भाजपा की ओर से प्रधानमंत्री के कार्यक्रम को सुनने के लिए 513 संगठनिक मंडलों में तैयारी की गई। प्रत्येक प्रमंडल निवास करने वाले प्रदेश से लेकर मंडल स्तर के कम से कम 100 कार्यकर्ता प्रधानमंत्री के संवाद कार्यक्रम को सुनेंगे। बता दें, प्रदेश भाजपा की ओर से 25 जून को सभी 81 विधानसभा क्षेत्र में प्रबुद्ध सम्मेलन का आयोजन किया गया है। पश्चिमी सिंहभूम की 66% आबादी आज भी मुफ्त अनाज के भरोसे। वर्तमान में पश्चिमी सिंहभूम जिले की आबादी लगभग 20 लाख है, जिसमें 86% आबादी सरकारी अनाज योजना का लाभ ले रही है। जिला खाद्य एवं आपूर्ति विभाग पश्चिमी सिंहभूम का आंकड़ा बताता है कि जिले में 13,12,634 लोगों के पास सरकारी राशन दुकान से मुफ्त अनाज लेने का लाल, अंत्योदय एवं हरा कार्ड है। बता दें, प्रत्येक माह जिले के 18 प्रखंड में लगभग 93% अनाज का उठाव होता है। वहीं लाल कार्ड धारियों को वर्तमान में सरकार द्वारा एक व्यक्ति पर 4 किलो चावल एवं 1 किलो गेहूं मुफ्त में दिया जा रहा है।
Jharkhand के 4 जिलों में वज्रपात की चेतावनी। Jharkhand के 4 जिले लोहरदगा, लातेहार, गुमला और सिमडेगा में वज्रपात को लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों के लोगों को घरों में ही रहने की सलाह दी गई। किसानों को भी मौसम साफ होने के बाद ही खेत में जाने को कहा गया। बता दें, Jharkhand के 4 जिलों में अगले 3 से 4 घंटों में गर्जन और तेज हवा के साथ वज्रपात होने का अनुमान है। मौसम विभाग ने इसकी तत्कालीन चेतावनी देते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand के ये 4 जिले लोहरदगा, लातेहार, गुमला और सिमडेगा है। मौसम विभाग ने इन जिलों के लोगों को किसी सुरक्षित स्थान में रहने की सलाह दी है। अपराधियों पर नजर रखने के लिए ह्यूमन इंटेलिजेंस को मजबूत करने में लगी पुलिस। Jharkhand पुलिस अब ह्यूमन इंटेलिजेंस को मजबूत करने में लगी है, क्योंकि पुलिस जिन नए तकनीकों का इस्तेमाल कर अपराधियों को गिरफ्तार कर रही है, इसकी जानकारी अब अपराधियों को भी है और अपराधी इससे बचने के तरीके भी ईजाद कर चुके हैं। इसी वजह से Jharkhand पुलिस अब अपने पुराने और ट्रेडिशनल तरीके को अपनाने जा रही है। बता दें, आपराधिक वारदातों को उलझाने में पुलिस अक्सर नए नए तरीकों का इस्तेमाल करती है। मसलन कॉल डंप, CDR और मोबाइल लोकेशन, यह 3 पुलिस के ऐसे तकनीक है जिसके बल पर बड़े से बड़े अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाया जा रहा है। वहीं अनेकों आपराधिक वारदातों को भी आसानी से सुलझाया भी जा रहा है। Ranchi में स्लीपर सेल बना रहे साइबर अपराधी। संताल परगना को छोड़कर अब साइबर अपराधी राजधानी Ranchi को अपना स्लीपर सेल बना रहे हैं। हाल के दिनों में पुलिस के पास ऐसे कुछ मामले सामने आए हैं जिनमें साइबर अपराधियों ने राजधानी Ranchi के होटल, सिनेमा हॉल और ग्रोसरी की दुकान के खाते में ठगी के पैसे ट्रांसफर किए हैं। मामले में संबंधित दुकान के संचालक की कोई भूमिका नहीं रहती है, लेकिन साइबर अपराधियों द्वारा उनके मार्चेंट अकाउंट में पैसा भेजने से अकाउंट फ्रीज कर दिया जा रहा है। इससे व्यवसायियों को परेशानी हो रही है। हाल के दिनों में Ranchi साइबर पुलिस के पास ऐसे 5 मामले सामने आ चुके हैं। 3 मामलों में जब साइबर पुलिस को शिकायत मिली तो मार्चेंट अकाउंट को फिर से चालू कराने का काम किया गया है। लोहरदगा में राहगीरों से लूटपाट करने वाले 3 अपराधी गिरफ्तार। लोहरदगा थाना क्षेत्र के सुकुरहुट्टू पतरा में राहगीरों, मजदूरों और व्यापारियों से लूटपाट और मारपीट करने वाले 3 अपराधियों को पुलिस ने हथियार के साथ गिरफ्तार करते हुए रविवार को लोहरदगा जेल भेज दिया है। पकड़े गए तीनों अपराधियों पर कैरो थाना क्षेत्र में लूटपाट करने का आरोप है। बता दें, कुड्डू थाना में आयोजित पत्रकार वार्ता में प्रभारी थाना प्रभारी दिनेश प्रसाद मेहता ने बताया है कि कुड्डू थाना क्षेत्र के 2 आदिवासी नेताओं अवधेश उरांव तथा जतरू उरांव एक शादी समारोह यू शामिल होने के लिए कुड्डू थाना क्षेत्र के जोजरो नामनगर जा रहे थे। इसी बीच 3 अपराधियों कैरो थाना क्षेत्र के उत्का गांव निवासी सुदर्शन यादव के पुत्र मदन यादव, जमरुद्दीन अंसारी का पुत्र नकीम अंसारी तथा तौफीर अंसारी का पुत्र अंसारी ने हथियार का भय दिखाकर दोनों आदिवासी नेताओं की कार को रोकते हुए मारपीट तथा लगभग 5000 रुपये पर्स तथा अन्य सामान लूटकर फरार हो गए थे।
श्रावणी मेला ड्यूटी में 8650 से अधिक अफसर और जवान होंगे तैनात। राजकीय श्रावणी मेला 2023 के अवसर पर देवघर जिला में सुरक्षा और विधि व्यवस्था में पुलिस अफसर सहित 8650 पुलिसकर्मियों की तैनाती होगी। इससे संबंधित आदेश पुलिस मुख्यालय आईजी अभियान ने जारी कर दिया है। तैनाती 30 जून से लेकर 1 सितंबर 2023 तक के लिए की गई। जारी आदेश के अनुसार 120 इंस्पेक्टर, 726 सब इंस्पेक्टर और एएसआई, 1080 हवलदार, सशस्त्र पुलिस 6200 हवलदार और आरक्षी लाठी बल के 514 महिला पुलिसकर्मी के अलावा 2 एस्लॉट ग्रुप, 2 बम निरोधक दस्ता, 2 आंसू गैस दस्ता, 2 एटीएस की हिट टीम के अलावा 2 श्वान दस्ता भी मौजूद होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.